नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे मिथुन लगन के ऊपर। मिथुन लगन में वो कौन से लकी स्टोन्स होते हैं जिनको आपको धारण करना चाहिए। इसके पीछे मैं आपको टेक्निकल नॉलेज भी बता रहा हूं कि उस रत्न पहनने से किस तरह का फायदा आपको देखने को मिलेगा और किस परिस्थिति में आपको कौन सा रत्न धारण करना है। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूं मिथुन लगन में लकी स्टोन। तो देखिए, सबसे पहले आप समझ लीजिए मिथुन लगन कब होती है। तो अगर लगन, ये पहला भाव लगन, लगन को देख के ही हमेशा रत्न पहने, राशि से कभी भी रत्न मत पहने। चंद्र कुंडली को देख के, राशि को देख के हमेशा लगन कुंडली के माध्यम से रत्न का चुनाव करें। तो लगन में तीन, मिथुन लगन। अब मिथुन लगन के अंदर आप नीलम पहन सकते हैं, वो इसलिए क्योंकि कुंडली का नवम भाव ये त्रिकोण होता है, पांचवा और नवम भाव ये सबसे महत्वपूर्ण भाव माने जाते हैं। तो कुंडली का अगर किसी को भाग्य भाव मिल गया, उस ग्रह का रत्न आप पहन सकते हो। यानी भाग्य किसके हाथ में है? भाग्य है शनि के हाथ में, क्योंकि ग्यारह लिखा है, ग्यारह का ग्यारह का मतलब कुंभ राशि, स्वामी हुए शनिदेव। तो शनिदेव भाग्य भाव के स्वामी है, भाग्येश है, भाग्येश का रत्न पहनना हमेशा फायदेमंद होगा। तो मिथुन लगन के अंदर आप नीलम का चुनाव कर सकते कर सकते हैं। हालांकि उन्हें अष्टम भाव में मिला है जो खराब भाव है, पर एक त्रिकोण भाव मिलने के कारण अष्टम भाव का भी दोष नहीं लगता। हमेशा त्रिकोण के भाव के स्वामी का रत्न पहनना अच्छा होता है, फायदेमंद होता है। तो आप नीलम रत्न पहन सकते हैं मिथुन लगन के अंदर। अब इससे क्या फायदा होगा? भाग्य का साथ मिलेगा आपको, भाग्य का साथ मिलेगा। शनि की दशा अंतर्दशा में हालांकि थोड़ा डिले जरूर हो सकता है, पर भाग्य पूर्ण रूप से आपका साथ देगा। सिर्फ चुनाव ये करिए, शनि का प्लेसमेंट भी आपको देखना होगा, हो, देखने को मिल, देखना है। अगर शनि भाग्य से, बट अगर वो छह आठ बारह इन भावों में बैठे हैं और मिथुन लगन है, उनका भाग्येश तो है पर उनका प्लेसमेंट ठीक नहीं है, फिर आप नीलम को नहीं पहनेंगे। यानी नीलम को पहनेंगे अगर शनि लगन में है, धन भाव में है, सुख भाव में है, पंचम भाव में है, सप्तम भाव में है, भाग्य भाव अपने खुद के भाव में है तो बहुत अच्छा राजयोग जैसा फल देगा। कर्म भाव में है, लाभ भाव में वो नीच के हो जाएंगे, तो इस परिस्थिति में आपको नहीं पहनना है। अगर शनि नीच के हैं तो नीच के नहीं पहनने और त्रिक भाव में नहीं पहनना है, तो छह आठ बारह में नहीं पहनेंगे। शनि अगर नीच के हैं तो तब भी नहीं पहनेंगे। अब नीच के आप समझते हैं, नीच का ग्रह बहुत खराब माना जाता है। अब ये इसलिए क्योंकि जो नीलम है वो अपने आप में कुछ कर, कुछ नहीं करता, वो शनि को एक्टिव कर देगा। तो शनि पूर्ण रूप से एक्टिव हो जाएंगे तो फल देंगे अपना। अगर वो अच्छे हैं तो अच्छा रिजल्ट देंगे, न खराब है तो खराब फल देंगे। अब खराब कैसे माना जाएगा? अगर छठे भाव में है, छठा भाव रोग, ऋण, शत्रु, दुर्घटना, परेशानी, कोर्ट कचहरी, गुप्त शत्रु को दर्शाता है, तो यहाँ पे शनि बैठे हैं तो खराब फल देंगे। अष्टम भाव दुर्घटना, बड़ा रोग और हानि और ऑब्स्टेकल्स को दर्शाता है, तो यहाँ पे भी नहीं, और व्यय और हानि को दर्शाता है बारहवां भाव। तो शनि अगर इन तीन भाव में है तो बिल्कुल मत करिए, क्योंकि ये खराब हो गए यहाँ पे शनि। और अगर नीच के हैं तो बिल्कुल मत पहनिएगा। यानी मिथुन लगन के अंदर बाकी किसी भी ग्रह में वो किसी भी भाव में वो बैठे हैं, सिर्फ छठे, आठवें, बारहवें और लाभ भाव को छोड़ के। पराक्रम भाव में भी आप पहन सकते हैं, बट ये सिंह राशि है, शत्रु राशि, और तीसरा भाव पराक्रम को दर्शाता है, तो बहुत सोच समझ के यहाँ पे पहनना चाहिए आपको। अगर शनि कमजोर है तभी पहनिएगा, अगर वो बारह से अट्ठारह के बीच में है तो फिर इग्नोर करिए। अब आप समझ गए हैं कि नीलम रत्न पहनना बहुत फायदेमंद होगा। दूसरा रत्न पहन सकते हैं आप पन्ना। पन्ना इसलिए क्योंकि मिथुन लगन के जो मालिक होते हैं वो बुध होते हैं, तो स्वास्थ्य और लगन आप किसके हाथ में हो तो बुध के हाथ में। तो पन्ना रत्न को मिला आपका शरीर, लगन और दूसरा भाव सुख। ये जिंदगी के अंदर तमाम सुख को दर्शाता है, पैतृक संपत्ति को दर्शाता है, जिंदगी के अंदर तमाम सुख को, भौतिक सुख को दर्शाता है, लग्जरियस लाइफ को दर्शाता है, मां को दर्शाता है। तो दोनों भाव मिले बुध को, तो बुध, बुध का रत्न पन्ना पहनना आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। तो पन्ना रत्न भी मिथुन लगन के अंदर पहन सकते हैं। सिर्फ बुध छह आठ बारह में नहीं होना चाहिए, और मीन राशि, मीन राशि के अंदर बुध जो है नीच का होता है, तो अगर वो बारहवें भाव में है, माफ कीजिए दसवें भाव में है जहां पे बारहवीं राशि है, तो भी आप नहीं धारण करेंगे। यानी छठे आठवें बारहवें में और दसवें भाव में पन्ने अगर बुध हो तो फिर आप बिल्कुल नहीं पहनेंगे। अगर बुध जिस, अब बुध आपको क्या फायदा देंगे, लगन को लेकर सुख का काम करेंगे। और बुध किस चीज के कारक है? व्यापार के, वाणी के, वाणिज्य के, साथ ही साथ आपकी बुद्धि के। तो इन चीजों से भी रिलेटेड आपको फायदा होगा। और जहां बैठेंगे उससे रिलेटेड भी रिजल्ट देंगे। अगर सपोज करो अगर भाग्य भाव में बैठ गए तो भाग्य से रिलेटेड भी आपको फायदा होगा। जहां दृष्टि, जहां बैठे हैं, जिन भाव को कंट्रोल कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको फायदा मिलेगा। अब दोस्तों आगे चलते हैं, अब बात करेंगे हीरा या ओपल। ये दो रत्न भी आप धारण कर सकते हैं मिथुन लगन के अंदर, हीरा और ओपल। और ये दोनों रत्न है शुक्र के।
अब आप मिथुन लगन के अंदर शुक्र को भी समझ गए होंगे कि वो भी कारक है। वो इसलिए कि उनकी दो राशि होती है, तुला और वृषभ, दोनों के स्वामी शुक्र। मैंने कहा था किसी को एक भाव भी अगर त्रिकोण का मिल गया तो वो ग्रह बहुत अच्छा होता है कुंडली के अंदर। अब जिंदगी का जो पांचवा भाव होता है वो जिंदगी के अंदर क्या दर्शाता है? आकस्मिक लाभ, तुरंत लाभ, संतान को दर्शाता है, पढ़ाई को दर्शाता है, आपकी बुद्धि को दर्शाता है, आत्म संतुलन को दर्शाता है, आपके रिलेशंस को दर्शाता है, पूर्ण ज्ञान को दर्शाता है, सुख को दर्शाता है। तो शुक्र का रत्न पहनना भी आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा, बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। आप पहन सकते हैं। सिर्फ एक चीज को छोड़ के, अगर शुक्र छह आठ बारह में ना हो और नीच का ना हो। अब नीच का शुक्र होता है कन्या राशि के अंदर, तो छह आठ बारह और चौथा भाव में अगर शुक्र है मिथुन लगन के अंदर, तो आप हीरा का या ओपल का या सफेद पुखराज का चुनाव नहीं करेंगे। ये सब रत्न शुक्र के होते हैं। तो दोस्तों आज मैंने आपको बताया मिथुन लगन के अंदर लकी स्टोन, और वो कौन कौन से हैं? नीलम, पन्ना, हीरा या ओपल। यानी मिथुन लगन के अंदर शनि, बुध और शुक्र पूर्ण रूप से कारक होते हैं। इनके रत्न अगर आप पहनोगे तो आपको फायदा होगा। किस कंडीशन में आप नहीं पहनोगे वो मैंने आपको बता दिया। बहुत सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने की कोशिश करी मिथुन लगन के अंदर किस तरह से चुनाव करें, किन रत्नों का, किन रत्नों को पहन के किस तरह का रिजल्ट मिलेगा, टेक्निकल नॉलेज भी आपको बताई, कौन सा ग्रह किस भाव को कंट्रोल कर रहा है और उसका रत्न पहनने से आपको किस तरह के रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने आपको मिथुन लगन के अंदर लकी स्टोन बताया। अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखेंगे। अब हम अगला चर्चा करेंगे कर्क राशि, कर्क लगन के अंदर, कि कर्क लगन के अंदर कौन से वो स्टोन होते हैं जिनको पहनने से आपको फायदा होगा, भाग्य आपका पूर्ण रूप से साथ हो, साथ देगा, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों नमस्कार। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।